दोस्तों स्वागत है आपका खास खबरे आपका अपना न्यूस चैनल देश और दुनिया की खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और लेटस्ट खबरे सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन को हिट करना न भूले तो ये बल्ब 1901 सेकंड लगातार दे रहा है रोशन दुनिया में कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो की समझ से परे होती है जब कोई चीज समझ से परे होती है तो लोग उसे फिर चमतकार का नाम दे देते है लेकिन इसी के साथ विग्यान हर तथे को तर्थ की कसोटी पर कस्ता है आपको जानकारी दे दे की ऐसा ही एक चमतकार अमेरिका में घटित हुआ है जिस पर यकिन करना बहुत ही मुश्किल है बता दे की कैलिफोर्निया में एक बल्ब पिछले 117 साल से लगातार जल रहा है ये ना तो कभी खराब हुआ और ना ही कभी फ्यूज होने की कोई शिकायत आई इस बल्ब की जगमगाहट ने सभी बल्ब कमपनियों को परेशान करके रख दिया है आपको बता दे की इसका असर सारे उद्योगों पर पढ़ रहा है जानकारी दे दे की ये बल्ब कैलिफोर्निया के लिवर्मोर शहर में एक फायर बिग्रेज सेंटर में 1901 में लगाया गया था और तब से लेकर अब तक ये बल्ब लगातार जल रहा है बता दे की ये मातर चार वॉट का येह बल्ब 24 गंटे जलता रहता है दंकल कर्मियों ने इसके बारे में बताया है की 1937 में पहली बार बिजली की लाइन बदलने के कारण इसे बंद किया गया था आपको यकिन नहीं होगा की वर्ष 2001 में डीजे और पार्टी के साथ बल्ब का सौवा बर्त्रे मनाया गया था खास बात तो ये है की पिछले तीन दशकों से लगातार बड़ी संख्या में लोग इस बल्ब को देखने आते हैं 2013 में सीधे प्रसारण के दौरान यह बल्ब बुच गया था लोगों को लगा था की बल्ब आखिरकार फ्यूज हो गया है लेकिन बाद में पता चला की बिजली की 76 साल पुरानी लाइन खराब हो गई थी इस बल्ब को गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया गया है